तो दुनिया भर में ट्रेंड चल पड़ा boycott India, boycott Indian products, specially अरबी कंट्रीज, इस्लामिक कंट्रीज में भारत को बायकॉट करने की बात हो रही है। विदेश मंत्रालय उस पर जवाब देता है।
क्रिएट कर देते हैं जिससे सिर्फ और सिर्फ नफरत पैदा होती है। और हम देखें, अगर हम इंसान है और इतना ज़्यादा नफरत, इतना ज़्यादा लड़ाई झगड़े, इतना ज़्यादा अक्ल दी है हमें गॉड ने, उसके बावजूद भी इस तरह के हम काम करें।
कि कौन आपके साथ है कौन नहीं है, राइट। अगर अभी चिल्ला रहे हैं तो इंडिया तो मेजर इकॉनमी से बनने से कोई रोक नहीं सकता। इंडिया को इतने लैंड रिसोर्स है, इतनी पॉपुलेशन है। तो
भाई अब बता दो, एक्सपोज हो वो भी दुनिया में, उनको भी उनकी हिपोक्रेसी नजर आए। ठीक है, इंडिया पे आप लोगों ने चढ़ाई की हुई है सारों ने कि जी वो इंडिया, हालांकि वो ऐसी बात ही कोई नहीं है उधर।
ये कर रहे हैं कि सऊदीया ऐसा है, यार बात तो सुनो, प्रोपोगंडा इसमें कौन सा है, ट्रेंड कौन सा चला है?
ट्रेंड जो चलाते हैं ना
उसने बात की है तो लोगों पूरे मुस्लिम वर्ल्ड खड़ा हो चुका है ना।
यार, यार।
इसी टॉपिक पे आज की major gaurav arya जी की वीडियो आ रही है। Major Gaurav Arya responds to Arabs, Pakistan and Al Jazeera on controversy of Nupur Sharma. Yes, तो gaurav arya जी ने अपनी सख्त आवाज में रिस्पॉन्स किया है इस पूरी कंट्रोवर्सी से। जितने भी लोग मिले हुए हैं इधर किधर, arab countries, Islamic countries, OIC और कुछ जो न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, तो सबको उस पर रिप्लाई किया है। तो देखते हैं इस पे mix mashup reaction. आपको मिक्स reaction देखने में मजा आए तो वीडियो लाइक जो करना, चैनल को सब्सक्राइब जो करना, और जब वीडियो लिंक और Reactors लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
आपके पास एक ऐसा नेचुरल रिसोर्स था जिसकी पहचान आपको थी, क्या आपने उसको डिस्कवर करा? आप मतलब अरब वर्ल्ड, क्या आपने उसको डिस्कवर करा? नहीं, आपको तो पता भी नहीं था। ये तो भेड़ चराते थे यार, ये दो जनरेशन पहले भेड़ चराते थे, ये बेडोइंस थे, यहां गए वहां गए, जहां घास मिली, ओएसिस मिला, ऊंट था, इनका तो यही मामला था। They were very very poor. अंग्रेज आया, गोरा आया, गोरे ने बोला भाई ये तेल है। भारत में काफी वामपंथी हैं और लेफ्ट वाले हैं, कुछ ऑपोजिशन पार्टीज वाले हैं, कुछ रेडिकल इस्लामिस्ट्स हैं। उनका कहना है साहब एक करोड़ हमारे वर्कर हैं और एक करोड़ वर्कर को अगर उन्होंने निकाल दिया वहां, ये सब देखिए ये हल्की बातें करते हैं लोग। These people don't have any brains, इनका दिमाग विमाग तो है नहीं। वहां पे एक करोड़ वर्कर को बैठा के कोई खिला नहीं रहा है। They are running those countries economies. मैं आज आपको बोल रहा हूं, वहां पे इंडियन वर्कर्स क्यों हैं? क्यों बुलाए आपने इंडियन वर्कर्स? आपने कहा लिया पूरे के पूरे हदीस को उसने बोला कि यार this was written after the death of the prophet, you know two three hundred years after the death of the prophet. Prophet Muhammad के uh, uh, मरने के बाद आपने सारी हदीस लिखी है। uh, मोहम्मद बिन सलमान ने मना कर दिया, किसी ने चू नहीं करी, चू नहीं करी, कुछ नहीं बोला किसी ने, क्योंकि सऊदी अरब था। जो शिंजियांग फाइल्स करके ना, पुलिस फाइल्स करके जो वेबसाइट भी आई है, उसके अंदर हजारों नाम, हजारों फोटोज दे रखी हैं ऐसे लोगों की जो मुसलमानों की हैं, जिनको चीन ने मार दिया। इनकी हिम्मत नहीं है। ये तो बीजेपी की स्पोक्स पर्सन है nupur sharma, उसने कुछ मुंह से बोल दिया तो इनका मुंह सूज गया। वहां पे मोहम्मद नाम रखना अलाउड नहीं है।
शिंजियांग प्रोविंस में उन्होंने दही बैन कर दिया था क्योंकि उनको लगा था कि मुसलमान दही बहुत खाते। ये चाइनीज तो पागल है ना, बिल्कुल दिमाग से पैदल है लोग चाइनीज। उन्होंने बोला कोई दाढ़ी नहीं रखेगा वरना तुम्हें गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगी, कोई कोई रोजे नहीं रखेगा, तुम ऑफिस टाइम में नमाज नहीं पढ़ सकते। गोएबल्स हिटलर का प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था। उसके बाद अगर उस ईवल और क्लिनिकल एफिशिएंसी के साथ अगर किसी ने प्रोपेगेंडा कराया तो al jazeera ने कराया। And Al Jazeera is it is not it is not Al Jazeera is not not about freedom of speech. Al Jazeera is not about freedom of speech. Al Jazeera is about supporting jihad. Al Jazeera is about radical Islam. It's about political Islam. And Al Jazeera is Al Jazeera ने कभी मुसलमानों के भलाई की बात नहीं करी। ये फितना चाहता है, al jazeera फसाद चाहता है, और वही चाहता है जो कतर का स्टेट चाहता है, जो कतर की रूलिंग फैमिली है, रूलिंग क्लास है, जो चाहता है, उनके उनका हुक्म बजाता है al jazeera. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं डिफेंसिव ऑफेंस। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो वैभव, अभी जो nupur sharma के बयान पे जो पूरे मिडिल ईस्ट में ना, गल्फ स्टेट्स में काफ़ी हो रखा है, ये ये हुआ कैसे? आ, हर एक चीज़ के पीछे वजूहात होती हैं, हर एक चीज़ के पीछे कारण होता है, और आज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि इसके पीछे है क्या, ये हुआ कैसे। तो एक ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम ब्रदरहुड, जिसने जन्म लिया था मिस्र में, इजिप्ट में, और ये एक रेडिकल इस्लामिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, टेररिस्ट सपोर्ट भी करती है, इसके ओवरग्राउंड वर्कर्स भी हैं, इसके अंडरग्राउंड वर्कर्स भी हैं, इसका फाइनेंशियल नेटवर्क भी है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बैंक्स में, पॉलिटिकल पार्टीज में, एनजीओज में, हर जगह मुस्लिम ब्रदरहुड का जिसको कहते हैं पेनिट्रेशन बहुत ज़बरदस्त है। आज से नहीं, कई दिहाइयों से, कई दशकों से इसका पेनिट्रेशन है। इजिप्ट से शुरुआत है, लेकिन much of the Middle East, much of the Muslim countries इसका सपोर्ट है। लोग इधर इसके मेंबर्स हैं या फिर मेंबर्स को पैसा देते हैं, फंडिंग शंडिंग वगैरह। अच्छा, जब nupur sharma की डिबेट हुई तो nupur sharma ने जो प्रॉफिट मोहम्मद के लिए बोला वहां पे, उसके पहले जो रहमानी था, रहमानी बोल रहा था, we have all seen it and there is no point in repeating it. अब वो टेलीविजन चैनल नहीं हटा दिया उसके ऊपर से, तो हम क्या रिपीट करें उसको। लेकिन रहमानी ने बोला, उसके reaction में nupur sharma ने जो भी बोला, उसके बाद कुछ नहीं हुआ, दो चार दिन के लिए सब चुप थे। Nobody took notice, Arab world did not take notice. Pakistan तो खैर इमरान खान के पीछे उनका लगा लगा हुआ, तो वो इमरान खान इमरान खान के पीछे सब लोग पागल हो रहे थे। सडनली बीच में आता है al jazeera. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि al jazeera ने, देखिए चार पांच मुल्क हैं वैभव जो इसके पीछे हैं, आ, जैसे हमारा टर्की हो गया, एक टर्की है, एक कतर है, कुवैत है, Pakistan है, इस किस्म के चार पांच मुल्क हैं जो इन सब चीज़ों के पीछे। एक ज़माना था जब Pakistan का बड़ा एक पेनिट्रेशन था इन मुल्कों में और मिडल ईस्ट में, इनको फंड भी करा जाता था और इनको खिलाया पिलाया जाता था, इनको बेसिस दिए जाते थे। पर जब से थोड़ा सा सऊदी अरेबिया की वजह से, थोड़ा सा वहाँ पे ख़ासतौर से इंडिया की डिप्लोमेसी की भी वजह से जो इंडिया का आउटरीच रहा है वो इन चार पांच मुल्कों को कभी अच्छा लगा नहीं है। अब इंडिया को बुलाया जा रहा है ओआईसी की मीटिंग्स में एज एन ऑब्जर्वर। ओआईसी की मीटिंग Pakistan में होती है तो सेंट्रल एशियन स्टेट्स के पांचों के पांच फॉरेन मिनिस्टर दिल्ली में बैठे होते हैं। नरेंद्र मोदी को सबसे बड़ा जो अवार्ड है, पुरस्कार है, वो काफ़ी अरब देश देते हैं, बुला के हाथों हाथ लेते हैं। पैलेस्टाइन ने दिया है, सऊदी ने दिया है, और मोदी जी पैलेस्टीन जा चुके हैं और पैलेस्टीन जाने के बाद you know उनको ये बताया है कि नहीं, जहाँ तक ह्यूमन सपोर्ट की बात है, जहाँ पे मेडिसिन की बात है या एड की बात है, कुछ और की बात है, तो at a human level we are with all the suffering people in the world. तो मोदी जी वहाँ पर भी गए। अब अब चक्कर ये हो गया कि इस चीज़ को al Jazeera, Al Jazeera के ऊपर हम दो मिनट के बाद आएंगे। ये हो गया कि Al Jazeera ने एक हैशटैग लगाया, बॉयकॉट इंडियन प्रोडक्ट्स या बॉयकॉट इंडियन गुड्स जो भी था, उन्होंने एक हैशटैग चलाया ये बोल के कि ये हैशटैग ट्रेंड कर रहा है अरब वर्ल्ड में। जब उसने ट्वीट करा तो ट्रेंड ट्रेंड नहीं कर रहा था वो, सटल प्रोपेगेंडा करा, सटल प्रोपेगेंडा करा, इफेक्टिव प्रोपेगेंडा करा Al Jazeera ने। और Al Jazeera जो ग्लोबल news नेटवर्क है, which is funded by Qatar and which has radicals, English speaking Islamic radicals, right? Like Mehdi Hasan, उसको तो डॉक्टर शशि थरूर ने काफी उसकी क्लास ली थी, लेकिन ये कितनी भी अच्छी अंग्रेजी बोले, अमेरिकन एक्सेंट से, ब्रिटिश एक्सेंट से, ठीक है, दिल में इनके नफरत है दुनिया के लिए, ये बात सच है। अब बात ये हुई कि इन्होंने वो हैशटैग, जब अब जब इन्होंने हैशटैग करा तब दुनिया जागी कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है भाई, चलो सब लोग फिर गए उसमें। अच्छा, जब उसमें गए तो पहले से ही Pakistan की आईएसआई और टर्की और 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 ईरान और कुवैत और कतर, इन सब लोगों ने माल मसाला तैयार करके डाल रखा था उस पर। तो एक जिसको कहते हैं कॉन्स्पिरेसी के तहत, एक साजिश के तहत उन्होंने टारगेट करा इंडिया को। अच्छा, तो इंडिया ने भी जवाब दिया, Pakistan को तो बस गाली नहीं दी, बाकी सब फॉरेन ऑफिस ने कर दिया। ओआईसी को भी बोल दिया कि यू आर नैरो माइंडेड.
और तीसरी चीज है कि जिस तरीके से ये लोग ट्रेंड, अच्छा ट्विटर पे ट्रेंड होने से क्या होगा? हमारी डिप्लोमेसी का इतनी कमजोर है कि al jazeera कुछ कहेगा और दुनिया मान लेगी। They have to come around. देखिए, भारत में काफी वामपंथी हैं और लेफ्ट वाले हैं, कुछ ऑपोजिशन पार्टीज वाले हैं, कुछ रेडिकल इस्लामिस्ट्स हैं। उनका कहना साहब एक करोड़ हमारे वर्कर हैं और एक करोड़ वर्कर को अगर उन्होंने निकाल दिया वहां, ये सब देखिए ये हल्की बातें करते हैं लोग। These people don't have any brains, इनका दिमाग विमाग तो है नहीं। वहां पे एक करोड़ वर्कर को बैठा के कोई खिला नहीं रहा है। They are running those countries economies. मैं आज आपको बोल रहा हूं, वहां पे इंडियन वर्कर्स क्यों हैं? क्यों बुलाए आपने इंडियन वर्कर्स? आप निकालिए, क्यों बुलाए भाई? आप एक काम करिए ना, मैं कहना चाहता हूं जो arab countries को बड़ा खून खोल रहा है, उबाल आ रहा है, अगर आप चाहते हैं इंडियन वर्कर्स को तो निकालिए, आपको किसने मना करा है? अब देखते हैं अरब कितना काम करते हैं। आज से कुछ दिहाई पहले, कुछ दशक पहले वैभव, ये भेड़ हाँकते थे, ये ऊंट चराते थे। इनको ये नहीं पता था कि जो काला काला कीचड़ जो रेत में मिला हुआ है ये तेल है। वो तो गोरे ने आके इनको बताया यार कि ये तेल है। इनको तो इस चीज की तमीज नहीं थी कि तेल है। आज जिस तेल के ऊपर इतरा रहे हैं कि साहब वी आर वेरी वेल्दी, और ये टॉयलेट्स जो गोल्ड के बनते हैं और ऑडीज और रोल्स रॉयसेस को गोल्ड, जैसे हम देखते हैं सोशल मीडिया पर बड़ा इनका मामला रहता है कि अरब शेखों के पास इतना पैसा है। ये कैसा है? ये तो नेचुरल रिसोर्सेज वाला पैसा है जिनको खुद नहीं पता था। तो देखिए नेचुरल रिसोर्सेज हर एक मुल्क में होते हैं थोड़े बहुत, ठीक है। अगर आपके पास एक ऐसा नेचुरल रिसोर्स था जिसकी पहचान आपको थी, क्या आपने उसको डिस्कवर करा? आप मतलब अरब वर्ल्ड, क्या आपने उसको डिस्कवर करा? नहीं, आपको तो पता भी नहीं था। ये तो भेड़ चराते थे यार, ये दो जनरेशन पहले भेड़ चराते थे, ये बेडोइंस थे, यहां गए वहां गए, जहां घास मिली, ओएसिस मिला, ऊंट था, इनका तो यही मामला था। They were very very poor. अंग्रेज आया, गोरा आया, गोरे ने बोला भाई ये तेल है। गोरे ने वहां पे रिफाइनरी लगाई, गोरे ने उसको रिफाइन करके इनको दिया, तब जाके ये इतने बड़े बने। और जब से ये बड़े बने तब से इन्होंने काम करना बंद कर दिया। अमीर बने, बड़े तो क्या बने, खैर ये अमीर बने, इन्होंने काम करना बंद कर दिया। आज की तारीख में मोहम्मद बिन सलमान जो है उसकी लड़ाई क्या है कि गेट ऑफ ऑयल। वो जो टूरिज्म को बढ़ावा दे रहा है कि वुमेन ड्राइव करेंगी, और उसने बोल दिया कि जो हदीस है मैं नहीं मानता, पूरे के पूरे हदीस को उसने बोला कि यार this was written after the death of the prophet, you know two three hundred years after the death of the prophet. Prophet Mohammad के uh, uh, मरने के बाद आपने सारी हदीस लिखी है, uh, मोहम्मद बिन सलमान ने मना कर दिया, किसी ने चू नहीं करी, चू नहीं करी, कुछ नहीं बोला किसी ने, क्योंकि सऊदी अरब था। ठीक है, तो मैं इस चीज में नहीं पड़ना चाहता। nupur sharma ने सच बोला, झूठ बोला, कई लोग कह रहे हैं कि nupur sharma ने ऐसा गलत क्या बोला, वो तो हदीस में लिखा है। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं साहब हदीस में ऐसा नहीं लिखा। देखो मैंने तो हदीस पढ़ी नहीं, तो मुझे इसके बारे में नहीं पता है, तो मैं इसके बारे में कमेंट नहीं करूंगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जो मैंने आज मैंने ट्वीट भी करा था, आई थिंक कल करा था मैंने ट्वीट, कि जो तेल पे इतना घमंड कर रहे हैं ना, उनका तेल निकालने का वक्त आ गया वैभव। जो तेल पे इतना घमंड कर रहे हैं उनका ना तेल निकालने का वक्त आ गया, और ये तेल निकलेगा अच्छी सूरत में, अच्छी तरीके से निकलेगा। सपोर्ट ऑफ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस क्या सिर्फ मुस्लिम ब्रदरहुड है? नहीं, it's also the Hamas, it's also the Hezbollah, जो कि ईरानियन ऑयल पे पलते हैं। ईरान के अंदर तो सैंक्शंस है ना, ईरान के पास पैसा कहां से आता है? ब्लैक में ऑयल बेच के। ब्लैक में ईरान ऑयल बेचता है तो फंड करता है ये सब चीजें। भाई that's how the Iranian economy runs, वरना उन पे तो जबरदस्त सैंक्शंस लगे हुए हैं। मेरा कहने का मतलब है कि मुस्लिम ब्रदरहुड कहां शुरू होता है और कहां खत्म होता है, और जहां पे खत्म होता है कहां पे al jazeera शुरू होता है और कहां पे खत्म होता है, नोबडी नोज। इन्होंने क्या करा है कि ग्लोबल प्रोपेगेंडा के लिए एक मीडिया विंग खड़ा कर दिया। पैसे की कमी है नहीं, तेल का पैसा है। They have started a global propaganda wing called Al Jazeera, जिसमें सारे के सारे रेडिकल्स भरे हुए हैं, सारे के सारे radicals, you know, and those people use western democracy to propagate. आप देखिए ना, आप मजाक देखिए एक, al jazeera, मैं खास तौर से al jazeera की बात कर रहा हूं, al jazeera प्रोपोगेट करता है फ्रीडम ऑफ प्रेस, क्योंकि मीडिया वाला जाहिर सी बात है, और एक ऐसी कंट्री उसको फंड करती है जहां पे फ्रीडम ऑफ प्रेस है ही नहीं। समझ रहे हैं मेरी बात? Al Jazeera belongs to the government of government of Qatar funds Al Jazeera for all that matters. The government of Qatar funds Al Jazeera. क्या कतर डेमोक्रेसी है? क्या टर्की डेमोक्रेसी है? अर्दोगान कुछ भी कह ले। क्या ईरान डेमोक्रेसी है? हैं? या फिर Pakistan डेमोक्रेसी है? या फिर कतर डेमोक्रेसी? कोई तो हमें बताए कि इनमें से डेमोक्रेसी कौन है। कोई यहां पे बताए कि यहां पे जो अकलियतें हैं, यहां पे जो माइनॉरिटीज हैं वो कितनी हैं, वो कहां हैं, उनका क्या कर दिया। ठीक है, तो ये ज्ञान देना दुनिया को कि भारत ऐसा कर रहा है, भारत भारत का जो मामला है भारत सॉल्व कर लेगा यार, भारत का इंटरनल मामला सॉल्व कर देगा। नहीं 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 वैभव सुनो मेरी बात यार, ये सब तो छोड़ो, हजारों लाखों जो कुर्द मार दिए तुर्की ने, वो एक अलग बात है। अभी जो शिंजियांग फाइल्स करके ना, पुलिस फाइल्स करके जो वेबसाइट भी आई है, उसके अंदर हजारों नाम, हजारों फोटोज दे रखी हैं ऐसे लोगों की जो मुसलमानों की हैं, जिनको चीन ने मार दिया। इनकी हिम्मत नहीं है। ये तो बीजेपी की स्पोक्स पर्सन है nupur sharma, उसने कुछ मुंह से बोल दिया तो इनका मुंह सूज गया। वहां पे मोहम्मद नाम रखना अलाउड नहीं है। शिंजियांग प्रोविंस में उन्होंने दही बैन कर दिया था क्योंकि उनको लगा था कि मुसलमान दही बहुत खा, ये चाइनीज तो पागल है ना, बिल्कुल दिमाग से पैदल है लोग चाइनीज। उन्होंने बोला कोई दाढ़ी नहीं रखेगा वरना तुम्हें गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगी, कोई कोई रोजे नहीं रखेगा, तुम ऑफिस टाइम में नमाज नहीं पढ़ सकते।
पंद्रह लाख लोग जेल में हैं, जुर्म कि तुम मुसलमान पैदा हुए थे। पूरा आलम इस्लाम चुप है। इमरान खान जो कह रहा था कि मैं इस्लामोफोबिया के खिलाफ लड़ूंगा, उससे जब पूछा है सीएनएन ने, बीबीसी ने, मुख्तलिफ चैनल्स ने, उसने बोला मुझे पता ही नहीं इसके बारे में। तो ये जो एटीट्यूड है ना मुस्लिम वर्ल्ड का, ठीक है, कि जिससे हमें फायदा हो रहा है ना वो कुछ भी करे यार, वो कुछ कर ले, पर अगर हमें फायदा है तो हम कुछ नहीं बोलेंगे इसको, और जिससे फायदा नहीं है उसके लिए हम पॉलिटिक्स खेलेंगे। तो ये चीज, और हमें भी ज्यादा कुछ देखो फर्क नहीं पड़ता। हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस, हमने गए वहां पे बातचीत करी, they said we want an apology, India ने अपोलोजाइज तो करा नहीं उनको, India has not apologise to anybody. India ने बोला we are looking after it, और ओआईसी को डांट और दिया कि तुम लोग तंग नजरिए के हो, you are narrow minded. OIC को वहां पे सेट कर दिया। Pakistan को तो बस गाली नहीं दी उन्होंने, बाकी उन्होंने Pakistan को तो कुछ समझते नहीं, हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स वो किसी खाते में लेते नहीं, पाकिस्तानी को तो चलते फिरते निपटाते रहते हैं, Pakistan को निपटा दिया और Pakistan ने भी ज़्यादा दिल पे बात नहीं ली। वो बनेगा नया Pakistan, वो उसी में लगा है ना डांस करने में, डांस स्टेप्स कर रहे हैं वो, आएगा इमरान बनेगा नया Pakistan, उनको तो कोई मतलब है नहीं। तो this is how everything is playing out basically. दो तीन बात करने की, देखो फंड्स, मीडिया प्रोपेगेंडा, ठीक है, and intelligence agencies of all these countries. ये करा किसने है? Pakistani intelligence, Qatari intelligence, Turkish intelligence and certain sections of Kuwaiti society, certain sections of Kuwaiti society. Which sections, वो लोगों को पता है, लोग अपने आप समझ जाएंगे कि कौन से सेक्शंस हैं वो कुवैती सोसाइटी के जो है काम कर रहे हैं। स्टेट सपोर्ट की बात कर रहा हूं मैं। They have gotten together and they have done this. अच्छा, आज कोई ज्यादा खबर नहीं आई, कल भी बिल्कुल मामला, देखिए मामला ये खत्म हो जाएगा, ठीक है, ये मामला खत्म हो जाएगा। ये मामला कुछ इतना ज्यादा दो चार दिन तूल पकड़ा, फिर मामला अपने आप शांत हो गया। लेकिन मैं बता रहा हूं इंडियन गवर्नमेंट को we should take action against Al Jazeera. Al Jazeera should not be available in India. इनको ये टेररिज्म का माउथपीस है और सबसे बड़ा विक्टिम कार्ड खेलने वाला है पूरे दुनिया में al Jazeera, सबसे बड़ा। ये हाय तौबा छाती पीटने चले जाते हैं। ये शिनजियांग के ऊपर जरा कुछ मजेदार सी डॉक्यूमेंट्री बनाए बनाई है उन्होंने एक दो छोटी मोटी, पर that is like कि वो डॉक्यूमेंट्रीज पता है कैसी हैं कि थर्टी एम एल में आपने एक लीटर पानी मिला दिया, आपको पता भी नहीं लगेगा क्या बोल रहे हैं क्या नहीं बोल रहे। जरा टर्की के खिलाफ बनाओ ना कि आपने कैसे इतने हजार इतने लाख मुसलमान मारते, जरा हमें भी तो लगे। नहीं, they will not do it. ये वन साइडेड लोग हैं, मेहदी हसन टाइप के लोग ना, these are, देखो, English speaking, you know, smart talking, tie wearing, suit wearing, highly educated. This is the face of the twenty first century jihad.
टिपिकल, कोई काम करेगा, कोई इसको एक जर्नलिज्म का जामा पहनाएगा। ये जितने भी मुल्क हैं, जितने भी मुल्क हैं जो इतना रेज कर रहे हैं भारत के खिलाफ, उनमें से एक नाम की डेमोक्रेसी नहीं है, एक नाम की डेमोक्रेसी नहीं है। अब सोच लो, और ये लोग रेज कर रहे हैं भारत के खिलाफ। What locus standi do they have? ये हैं कौन भैया, ये हैं कौन? क्या है तुर्की, क्या है कुवैत, क्या है Qatar? Are they democracies? Are they secular societies? No. आप इनमें से ऐसे मुल्क हैं जहां पे अगर रमजान के समय अगर कोई नॉन मुस्लिम पानी पी ले उसको जेल में डाल देते हैं। रमजान के भारत में आप कर सकते हैं ऐसा कि साहब नवरात्रि चल रही है, किसी नॉन हिंदू ने पानी पी लिया, आपने उसको जेल में डाल दिया, या उसने कुछ खाना खा लिया, आपने जेल में डाल दिया। ऐसा तो नहीं होता यहाँ पे, right? So who are they to जज what India does? And India has never been judged. India has never taken very kindly to other people judging it. वो बहुत मुश्किल है। ये जो सोच रहे हैं ना, अभी वैसे भी इनका हवा निकल गई है। Saudi Arabia is come around, ठीक है, most of the UAE is come around. ये कतर शतर भी हफ्ता दस दिन की बात है मैक्सिमम। वैभव, मैं आज आपको बता रहा हूँ, हफ्ता दस दिन की बात है, उसकी ये बात ठंडे हो जाएंगे लोग। तो वैभव, याद है वो कतर पर ब्लॉकेड हुआ था, सऊदी अरब एंड यूएई ने ब्लॉकेड शॉकेड कर दिया था, तो कतर में काफी हड़कंप हो गया था। They said कि no, we will not this thing, you know, we will not allow. So it was almost like a forceful military blockade, you know. Qatar को कुछ दस पंद्रह डिमांड्स थी सऊदी की तरफ से, सऊदी लेड कोएलिशन की तरफ से, and one of the major demands that they has was ban Al Jazeera. Saudi Arab and coalition जो पूरा था, जो कतर के खिलाफ था, उनकी मेन डिमांड्स में यह था कि al jazeera को बैन करो। और उन्होंने ऐसा क्यों बोला, सऊदी अरब ने ऐसा क्यों बोला? सऊदी अरब तो leader of the Muslim world है ना, क्योंकि सऊदी अरब को पता था पूरे अरब स्प्रिंग के पीछे, पूरे अरब स्प्रिंग के पीछे, पूरे के पूरे इस मामले के पीछे कौन है, कौन है जिसने बिल्कुल, जिसको कहते हैं कि इजिप्ट की गवर्नमेंट गिरा दी, कौन था जिसने ये सब करा। ये जो प्रोपेगेंडा था, ये जो मीडियम था जिसमें डिस्कंटेंट फैला, झूठ बोल के प्रोपेगेंडा करके, that was Al Jazeera. That entire thing was Al Jazeera. Al Jazeera की वजह से जितने लोग, लाखों लोग बेघर हुए, कितने मारे गए अनगिनत ड्यूरिंग that time, है ना, वो कौन थे? जो विक्टिम्स थे, जो मर गए, वो कौन थे? वो तो मुसलमान थे जो मर गए। और मारने वाला कौन था? वो भी मुसलमान थे। तो मरने वाला भी मुसलमान, मारने वाला भी मुसलमान, लेकिन मरवाने वाला कौन था? Al Jazeera, on the directions of Qatar. Qatar के डायरेक्शंस पे al jazeera ने ये सब काम करे हैं। Al Jazeera is the propaganda arm of the government of Qatar, funded by the government of Qatar, with people like Mehdi Hasan, who are not even closet jihadis. They are jihadis right out in the open. They are right out in the open. और आप उनको कॉल आउट नहीं कर सकते, आप ये नहीं बोल सकते कि आप ये कर रहे हैं, वरना दो मिनट में जेब से इतना बड़ा विक्टिम कार्ड निकाल के आपके मुंह पे मारेगा। हाय मैं बेचारा, आप क्या कर लेंगे?
आप हिंदुस्तान में कुछ बोल के दिखाइए, आपको दो मिनट में आपके माथे पे ठप्पा मार देंगे, यू आर कम्युनल। आप क्या कर लोगे फिर उसके बाद? I don't want to be called communal, मुझे नहीं अच्छा लगता अगर कोई मुझे कम्युनल बोले, आपको अच्छा नहीं लगता, नोबडी, हमारे लिए तो गाली है वो। सबसे पहले गाली आपके मुंह पे दे के मारेंगे थप्पड़ की तरह, even if you are speaking the truth. That is the power of propaganda and that is the power that Al Jazeera has built over the years. देखो जो एंटी सेमेटिक मूवमेंट होती है ना बीडीएस की, उसका जो जहर है किसने फैलाया? ग्लोबली, ग्लोबली, इंडिया में नहीं, ग्लोबली। शाहीन बाग का जहर किसने फैलाया? कोई भी ऐसी मूवमेंट है, अरब स्प्रिंग की बात कर लीजिए, उसका ग्लोबली जहर किसने लोगों के ड्राइंग रूम तक किसने पहुंचाया? आप देख लीजिए, कुछ भी वैभव, कुछ भी हुआ है, ठीक है, जो एक डेमोक्रेटिक पीसफुल तरीके से मूवमेंट्स आगे बढ़ी हैं, उनका अंजाम वायलेंट रहा है, एंड में खून खराबा हुआ है, ठीक है। वो हिंदुस्तान में इतना कर नहीं पाए, कोशिश उन्होंने जान लगा ली, and at the back end is Al Jazeera, somewhere Al Jazeera. आप देख लीजिए जिस तरीके से वेस्ट बैंक की रिपोर्टिंग होती है, जिस तरीके से पैलेस्टीन की रिपोर्टिंग होती है, जिस तरीके से अल अक्सा मॉस्क की रिपोर्टिंग होती है, जिस तरीके से, ये आपको क्या तासुर देता है? कोई भी नॉर्मल आदमी होगा जो कि दूसरा पॉइंट, अगर आप al jazeera देखेंगे ना, आपको ये पता लगेगा, आपको ऐसा, आप ऐसा भरोसा कर लेंगे, ठीक है, कि इंडियन आर्मी ने सारे के सारे कश्मीर में पचास लाख लोग मार दिए, यहूदियों की फौज गई और सारे मुसलमानों को साफ कर दिया रातों रात। ये आपको ऐसी चीज बताएंगे। क्या पैलेस्टीन में कैजुअलिटीज हुई हैं? गाजा में बिल्कुल हुई हैं। क्या लोग मरे हैं? बिल्कुल मरे हैं। क्या जो लोग मारे गए इजरायली रेड्स में, क्या उनमें से इनोसेंट लोग थे? बिल्कुल थे। लड़ाई में होता है, लेकिन कभी ये नहीं बताते जो पैलेस्टीनियंस जो टेररिज्म करते हैं उसमें कितने इजरायली मारे गए, वो नहीं बताते। News is supposed to be two sided. आप दूसरी तरफ का भी मौकफ रखिए ना, दूसरी तरफ क्या बोल रही है, आप उसकी उसकी रिपोर्टिंग नहीं करते ये लोग। Al Jazeera is perhaps the most well oiled propaganda machine in the world after Joseph Goebbels. जो नाज़ी था ना जोसेफ गोबेल्स, हिटलर का, उसकी फोटोग्राफ जरा लगाइए। जोसेफ गोबेल्स हिटलर का प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था। उसके बाद अगर उस ईवल और क्लिनिकल एफिशिएंसी के साथ अगर किसी ने प्रोपेगेंडा कराया तो al jazeera ने कराया। And Al Jazeera is, it is not, it is not, Al Jazeera is not not about freedom of speech. Al Jazeera is not about freedom of speech. Al Jazeera is about supporting jihad. Al Jazeera is about radical Islam. It's about political Islam. And Al Jazeera is, Al Jazeera ने कभी मुसलमानों के भलाई की बात नहीं करी। ये फितना चाहता है, al jazeera फसाद चाहता है, और वही चाहता है जो कतर का स्टेट चाहता है, जो कतर की रूलिंग फैमिली है, रूलिंग क्लास है, जो चाहता है, उनके, उनका हुक्म बजाता है al Jazeera. And it is, मैं ये मेरा मानना है, as a student of geopolitics, as a student of foreign affairs and national security, Al Jazeera is detrimental to India's national security. ये फिर करेंगे, ये फिर करेंगे और फिर करेंगे और एक बार फिर करेंगे। या तो भारत एक काम करे, it's not very difficult, it's not very difficult for India, पर पता नहीं इंडिया क्यों नहीं कर रहा है। हिंदुस्तान के कोई फंड्स की कमी है यहां पे। अगर आप बोल देंगे किसी को, आप टाटास को बोल दीजिए, आप अंबानीज को बोल दीजिए, अदानी को बोल दीजिए, किसी को भी आप बोल दीजिए। Government of India wants, government of India can do it. Why, why to tell businessmen you can do it? India has the capability within one year to set up a global news network. अभी उन्होंने दूरदर्शन के बारे में कुछ, I don't think Doordarshan को cut any ice यार। दूरदर्शन मैं ना देखूं, बेचारा फिरंगी क्यों देखेगा दूरदर्शन, वो तो मैं ना देखूं। चित्रहार देख देख के और कृषि दर्शन देख देख के पक गए हम लोग, है ना। It has to be snazzy, it has to be twenty first century and we have the money to do it. It's it's a simple function. I am telling you, लोग बहुत ना रोमांटिसाइज करते हैं, it's not so easy, you know, a media house, there are so many, there are no variables, there is no variable at all, all this is nonsense. There is only one variable and that is dollars. पैसे हैं, खुल जाएगा। पैसे हैं ना, खुल जाएगा। डालो, put five billion US dollars on the table, put five billion US dollars on the table and then see. Five billion मैंने बहुत ज्यादा बोल दिया। Within one year you can have a global presence. कितना टाइम लगता है एक दफ्तर खोलने में? मीडिया का लाइसेंस लो, करो, ऐप बनाओ, फटाफट फटाफट साइमल्टेनियसली काम करो। North America, South America, Africa, Asia, Asia में इतनी कंट्रीज हैं यार, how does that matter? Australia में लगाओ, न्यूजीलैंड में लगाओ, हर जगह लगाओ, ऑफिस खोलो, बीम लाइव यार। जहां जहां जो आपकी फ्रेंडली रेजीम्स हैं, जो आपको परमिशन देती है, इनको इंडिया का पॉइंट ऑफ व्यू होना चाहिए। It's not so, it's not difficult at all. हमारे यहाँ ब्यूरोक्रेसी थोड़ी सी ढीली है इस मामले में, पैसे की कमी नहीं है। We don't we don't lack money. इतना तो हमने श्रीलंका को दे दिया यार, जिसमें al jazeera का हम काउंटर पार्ट खड़ा कर देते, उधर श्रीलंका को दे दिया अभी। Funds are not the problem, intent is the problem. We have the capability, but I think we are lacking in intent somewhere.
देखिए, बड़ी बात है कि अरब की जो जितनी भी कंट्रीज होती है वहाँ चलता है सिर्फ तेल का खेल। उनकी दुनिया में इसलिए रिस्पेक्ट करी जाती है क्योंकि उनके पास तेल है। जिस दिन तेल ख़त्म उस दिन का खेल ख़त्म। तो यही इनके साथ चल रही है पूरी Controversy वहीं से हुई शुरू कि arab countries इस्लाम भारी पड़ गई, उन्होंने बायकॉट करने लगे इंडिया को, और फिर भारत ने को भी जवाब देना पड़ गया था, नैरो माइंडेड बोला गया था इनको, ओआईसी को, उनको, क्योंकि इस तरह की चीज़ें आ रही है। अब आने वाले टाइम में भी पिक्चर क्लियर आनी, क्योंकि अभी Controversy ख़त्म नहीं हुई है। पता नहीं ये लोग क्या सोच रहे हैं, अरबी कंट्री शायद इसको यूएन में ले जाएंगे या फिर यहीं हो जाएगा मामला ख़त्म, तो वो अभी पिक्चर क्लियर होना बाकी है, तो देखेंगे उस पर भी क्या आता है आने वाले टाइम में। तो ये थी आज की mix mashup reaction. आपको मिक्स reaction देखने में मजा आती है वीडियो लाइक जो करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.